हेलो दोस्तों, मैं Bisan Dutt tips only win से। आज हम बात करेंगे दोस्तों MUMBAI OAKS की। मुंबई में रेसें हैं, बहुत बड़ी रेसें हैं यार, और कार्ड भी बहुत बड़ा है, दस रेस है टोटल। पहली रेस एक बज के पंद्रह मिनट में स्टार्ट है दोस्तों, और आखिरी रेस पाँच बज के पैंतालीस मिनट में है। पंद्रह जनवरी की रेसें हैं और कार्ड यार जिस दिन ज़्यादा रेसें होती है उस दिन आप समझ सकते हो यार। और कुछ ऐसा ही आ, इसमें भी है कि सारे ही टॉप कंटेंडर ऑलमोस्ट कुछ घोड़े दिख रहे हैं। कुछ ही रेसें हैं जहाँ पे लग रहा है कि भाई आ, चांस बनता है आ, कुछ आने का या ये घोड़ा जीतना चाहिए। खैर उम्मीद करते हैं सिलेक्शन यार फेवर में रहे, जैसा मैं हर बार ही बोलता हूँ, और इन्जॉय करें संडे की रेसिंग को यार। मुंबई तो मैं देखना ज़्यादा पसंद करता हूँ वैसे। खैर आ जाते हैं पहली रेस में दोस्तों। शॉर्ट सिलेक्शन लेके चलूँगा, हज़ार मीटर की रेस है और क्लास फाइव है। इसमें दो ही घोड़े पिक करके चलूँगा, सैम्पेन स्माइल, विशाल एंड बुंदे। 1200 मीटर में और हज़ार मीटर में भी गुड थर्ड लगा है लास्ट टाइम हंडिंग गॉडेस के आगे और हैगबीस के आगे फेवरेट था घोड़ा। फ्रंट रनर है और जीतना चाहिए, सात नंबर का गेट है यार। और दूसरा घोड़ा इसी के साथ भागा हुआ पिक करके चलूँगा दोस्तों, छः नंबर आर्बिटेज, लास्ट टाइम थर्ड लगा था हैगबीस के ही आगे और जर्मन से जर्मन राइड कर रहा है। और इसमें एक घोड़ा और यार साइड से लेके चलूँगा मैं, एक नंबर सुप्रीमो पोज, ये कैलिस के आगे हैदराबाद का जो घोड़ा है काफ़ी टाइम बाद भाग रहा है वैसे ये घोड़ा, बट हैदराबाद में वो घोड़ा क्लास थ्री भाग रहा है और यहाँ पे क्लास फाइव भगा रहे हैं इस घोड़े को यार। ये एक चांस पे अपसेट कर सकता है दोस्तों इस रेस में ये घोड़ा। बट uh, मेरा फाइनल पिक जो रहेगा दोस्तों, तीन number champagne smile Vishal and Bunde और छः नंबर आर्बिटेज एस जर्वन। सेकंड रेस में आ जाते हैं दोस्तों। सेकंड रेस भी हज़ार मीटर की है, क्लास टू की यार। और टॉप हॉर्सेज में सारे के सारे ही टॉप हॉर्सेज में आ रहे हैं। दुए का ट्रैक बहुत अच्छा जा रहा है बेबी बिजूका का। और इसमें जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, पाँच नंबर अरकाना पी एस चौहान। हज़ार मीटर में नो डाउट यार बड़ा सुपीरियर घोड़ा है और काफ़ी अच्छे रन है, दोनों के दोनों बहुत अच्छे रन थे। और यहाँ पे चौहान बैठा दिया लोअर वेट में, उम्मीद करते हैं जीते दोबारा। और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा दोस्तों, एक नंबर स्काई फॉल और डी एस डी टोडीवाला जी का पी विनोद बैठा दिया। लास्ट टाइम काफ़ी अच्छा जीता था यार, और पाँच किलो का अलाउंस है, चौवन किलो में घोड़े को जाना है और उम्मीद करते हैं हज़ार मीटर में एक बेटर रन दे यार। यहाँ पे क्लास वन जीता है, क्लास टू भगा रहे हैं घोड़े को यार।
और आ जाते हैं दोस्तों थर्ड रेस में। 1600 मीटर की रेस है क्लास थ्री की यार, और इसमें जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों घोड़े हैं रेस्पुतीन है यार, और आ, मुझे भी दिख रहा है, और डिजैंगो भी है इस रेस में। बट जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों पाँच नंबर एम्पावर, ये बहुत बढ़िया घोड़ा है यार, और टी एस जोधा के नीचे बहुत अच्छे रन थे किसी टाइम पे, बट उसके बाद ट्रेवर बैठा एक बार, ट्रेवर ने अट्ठारह सौ जिताया, फिर क्लास थ्री में बम्ड हुआ सिंधे के नीचे, फिर लास्ट टाइम मोहसिन ने भी आ, बहुत बढ़िया रन दिया है, बारहवें से उठ के घोड़ा यार गुड सेकंड लगा है शॉर्ट हेड से, और यहाँ पे संदेश बैठा दिया है। उम्मीद करते हैं घोड़ा जीते यार दोबारा, मतलब दोबारा काफ़ी टाइम बाद। और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा दोस्तों इसी रेस में एक नंबर ग्रेट गन्स, 1600 मीटर में यार काफ़ी इंप्रेसिव रन है सारे के सारे। और लास्ट टाइम हज़ार मीटर आ, मतलब 1800 मीटर गया था, तो 1800 मीटर में नहीं बन पाया, बट 1600 फिर भाग रहा है, तो यहाँ पे इस घोड़े पे चांस बनता है यार। चौदह चौथी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1200 मीटर क्लास फोर की रेस है यार। इसमें आ, जो मेरा पिक रहेगा एक नंबर स्नोफॉल, संदेश खुद ही ट्रैक दे रहा है आ, मतलब, और घोड़ा यार मिलियन बहुत अच्छी फील्ड में भागा हुआ घोड़ा है। उम्मीद करते हैं बस वेट का इशू है, तो उम्मीद कर सकते हैं कि घोड़ा यार जीते स्टार्ट टू फिनिश। और दूसरा घोड़ा इस रेस में पिक करके चलूँगा दोस्तों नौ नंबर पायरस सी एस जोधा, और इना मुराटा के आगे गुड सेकंड लगा है, किंग रैंसम के साथ भागा हुआ घोड़ा है, और शायद ये विड्रॉन है यार, मैं श्योर नहीं हूँ, बट शायद विड्रॉन है। तो इस रेस में यार फिर एक घोड़ा ये छः नंबर भी बनता है, हगिबिस आर सेलर, ठीक है। तो अगर विड्रॉन है तो यार आप इसे कंसिडर कर सकते हैं दूसरे घोड़े को। और पांचवी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 2000 मीटर क्लास फोर की रेस है यार। इसमें आ, जो मेरा पिक रहेगा काफ़ी जैसा मतलब ओपन फील्ड कह लो या यार काफ़ी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड रेस कह लो, तो इस रेस में जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों एक number Vincent van Gogh top weight में साढ़े इकसठ किलो में शायद सेनाती भगा सकता है यार, और मोजितो के साथ में थर्ड लगा है घोड़ा। और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा दोस्तों इसी रेस में माइट ट्रेजर सूरज नायडू। लास्ट टाइम यश नायडू ने बहुत बढ़िया कह सकते हैं कि बहुत बढ़िया विक्ट्री थी यार, तो यहाँ पे सूरज नायडू बैठ गया इस बारी, बिल्कुल बनता है घोड़ा। और आ जाते हैं दोस्तों उसके बाद राम निवास राम नारायण रुइया गोल्ड कप है, ग्रेड थ्री की रेस है यार। इसमें आ, मैं टॉप हॉर्सेज जो बड़ी रेसें हैं उनमें लेके चलूँगा एक number ahead of my time. Last victory बड़ी इंप्रेसिव थी यार, काफ़ी मतलब बढ़िया घोड़ा जीता था संदेश के नीचे और इस बार श्रीनाथ बैठा दिया है, तो बिल्कुल चांस बनता है। बट जैसा आ, मतलब मैं यार पेडिग्री वाइज बात करूँगा, रुफीना 1600 मीटर मतलब 1200 1400 की पेडिग्री में मतलब ये घोड़े अच्छे भागते हैं पेडिग्री वाइज। रुफीना जिस दिन 1600 भागी थी लेडी इन लेस हैदराबाद से आ, आगे घोड़ा जीता था पुणे में ही। तो यहाँ पे अहेड ऑफ माय टाइम देखते हैं यार 2000 मीटर में कैसा रन देता है, क्योंकि डिस्टेंस 400 मीटर बहुत होता है। और उसके बाद तीन नंबर है मोजितो। मोजितो यार लास्ट टाइम काफ़ी विप मारी गई है और एन एस परमार के द्वारा घोड़ा थोड़ा हैंग आउट हो रहा था, तो यहाँ पे इस बारी उम्मीद करते हैं एन एस परमार के नीचे घोड़ा यार बिल्कुल बनता है। और चार नंबर वंशी गो ब्लैक दोस्तों कंटिन्यू ट्रैक जा रहा है और आ, डर्बी जीत के आया अभी सूरज के नीचे, स्टील आई राइस का बहुत बढ़िया रन था उस दिन। और उससे पहले जिस दिन आ, सुपर नेचुरल जीता है उस दिन ये घोड़ा विड्रॉन था बेंगलोर डर्बी से, तो एक फाइट और देखने को मिल सकती है वंस you go black के साथ सुपर नेचुरल की। और सुपर नेचुरल यार जैसा सेकंड सेकंड लग रहा है, यहाँ पे कुछ इक्विपमेंट चेंज हो रहे हैं, सी एन बी ऑफ किए गए हैं इस बारी, तो चांस बनता है, उम्मीद करते हैं बेटर रन दे। और छः नंबर वॉल स्ट्रीट यार इम्प्रेसिव रन है, अगर देखेंगे आप पहले 2000 मीटर पहले ही रन में 2000 मीटर जीता पौने छः लेंथों से, फिर उसके बाद डर्बी भागा घोड़ा किंग रैंसम के आगे, उस दिन भी लग रहा था घोड़ा। फिर उसके बाद 1600 बहुत इम्प्रेसिव जीता है यार टॉप वेट में, तो यहाँ पे ये घोड़ा बिल्कुल बनता है यार। और बट कुछ एक्सपीरियंस घोड़े हैं यहाँ पे, जैसे once you go black, mojito, super natural, तो ये थोड़े से एक्सपीरियंस ज़्यादा लग रहा है इन घोड़ों का यार। और इस रेस में दोस्तों जो मेरा पिक रह गया है once you go black ए संदेश और पाँच नंबर सुपर नेचुरल पी ट्रेवर। एक बात दोस्तों वैसे ही आपकी नॉलेज के लिए बता देता हूँ, मोजितो और मोजितो गड़बड़ कर सकता है और अहेड ऑफ माय टाइम तो सभी घोड़े हैं यार, मैं फाइनली पिक लेके चलूँगा दोस्तों once you go black ए संदेश और पाँच नंबर सुपर नेचुरल पी ड्राइवर। आ जाते हैं दोस्तों आ, सातवीं रेस में।
गुल एस पूनावाला मिलियन ग्रेड थ्री की रेस है दोस्तों और थ्री ईयर ओल्ड के बच्चे ही हैं ऑलमोस्ट। आयरिस गोल्ड दोनों रन बहुत बढ़िया हैं यार। और पोर्टोफिनो बे लास्ट टाइम बहुत बढ़िया विक्ट्री थी और उससे पहले ये दो तीन घोड़े हैं एक साथ भागे हुए हैं यार। बारह नंबर रेस में आयरिस गोल्ड, पोर्टोफिनो बे और मिरांडा, ये तीनों एक ही साथ में भागे हुए हैं। सेकंड लगा था पोर्टोफिनो बे, थर्ड लगा था आयरिस गोल्ड और चौथा लगा था मिरांडा। तो कुछ हो सकता है ऊपर नीचे, अक्सर होता है ऐसा तो। और उसके बाद है दोस्तों ये पाँच नंबर प्राइड्स प्रिंस, और ट्रैक ठीक जा रहा है यार दोस्तों इस घोड़े का। और बारह नंबर है स्लोन स्क्वायर, तो यहाँ पे ये भी आप अपसेट कंसिडर कर सकते हैं इसे जर्मन के नीचे। और इस रेस में जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, दोनों ही मिस्टर डिटोडी वाला जी के घोड़े, दो नंबर पोर्टफिनो बे, पोर्टोफिनो बे ए संदेश और एक number Iris gold P Trevor. और उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों ओक्स में 2400 मीटर की रेस है और ये भी आ, the Villoo C Poonawalla Indian Oaks grade one की रेस है 2400 मीटर की। इसमें टॉप हॉर्सेज ऑन फ़ील्ड यार डेंजरस घोड़ा किंग रैंसम को यार बार बार बीट करने के लिए जा रहा है और किंग्स रैंसम कहीं ना कहीं पे टॉप हॉर्स है एक तरीके से इस टाइम पे फॉर्म में है और इस बारी वाई एस श्रीनाथ बैठा दिया है और विप का बेनिफिट हो सकता है कहीं ना कहीं पे यार। हार्ड राइडर है, सी एस जोधा से ज़्यादा ही है मेरे ख्याल से हार्ड राइडर, तो एक चांस बनता है इस घोड़े पे यार इस बारी विन होना चाहिए घोड़ा, मुझे ऐसा लगता है। और आ, दो नंबर है काइफर सूरज नायडू, लास्ट टाइम रन तो अच्छा था सक्सेस के नीचे, बट यहाँ पे वॉल स्ट्रीट ने बीट किया था इसे काफ़ी अच्छी लेंथों से यार। तो यहाँ पे ये घोड़ा भी बिल्कुल सूरज के नीचे बनता है, सरप्राइज़ कर सकता है। किमी को अपसेट आप कंसिडर कर सकते हैं, ऐसे ही कुछ भी हो जाता है दोस्तों। आ, सब घोड़े जैसा मैं बता रहा हूँ कि सभी घोड़े 2400 मीटर फर्स्ट टाइम जा रहे हैं, सिर्फ दो नंबर है काइफर, यही एक बार 2400 गया हुआ है सक्सेस के साथ में कलकत्ता के रन में, और सभी घोड़े पहली बार ही 2400 जा रहे हैं। और क्वीन एनविट जीता हुआ है, तो मैं देख देख के बोल रहा हूँ यार, है ना। तो दो घोड़े हैं इसमें, काइफर और क्वीन एनविट जो 2400 गए हुए हैं, बाकी सब घोड़े पहली बार जा रहे हैं। किमी को भी अपसेट कर सकता है। किंग्स रैंसम दोस्तों बिल्कुल दोबारा घोड़ा बनता है यार, पुणे डर्बी जीता, फिर गिनीज जीता, इस बारी ओक्स है, तो उम्मीद करते हैं। और पाँच नंबर क्वीन एनविट दोस्तों घोड़ा अभी जीता था दो जनवरी को और तेरह दिन हो गए हैं करीब, और अब हैदराबाद से मुंबई आया घोड़ा और फाइनल एंट्री है दोस्तों घोड़े की। तो यहाँ पे यार फाइनल एंट्री में मुझे बड़ा डाउट रहता है हर बारी, पर लास्ट विक्ट्री बहुत बढ़िया थी क्योंकि हैदराबाद में कंटिन्यू पहले गिनीज जीता फिर ओक्स जीता। तो छः नंबर सायरर डाला प्लाटा पीस मिस्टर पैसी का है ये भी, और सात number Thunberg last time start to finish ही जाने वाला था। खैर किंग्स रैंसम बहुत सुपीरियर घोड़ा है यार, और इस बार चौबीस सौ जाना है। एक बार दोबारा यार इन्हीं घोड़ों में फ़ाइट देखने को आ, मेरा सिलेक्शन यही रहेगा, इन्हीं दोनों घोड़ों में फ़ाइट होनी चाहिए एक बारी। चार number Kings Ransom P S Chauhan और एक number dangerous Y S Srinath, क्योंकि कुछ चेंज किया गया है, जॉकी चेंज किया गया है, या तो घोड़ा आएगा या फिर जाएगा। <laughs> और आ जाते हैं दोस्तों नौवीं रेस में बारह सौ मीटर क्लास फोर की है। इसमें जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों एक नंबर मिली वाई एस श्रीनाथ और तीन नंबर दौलतमई मुस्तकिम आलम। विप मिल गई है यार जॉकी को, बहुत बढ़िया जॉकी है, तो उम्मीद करते हैं भविष्य अच्छा रहे इसका क्योंकि जॉकी बहुत बढ़िया है। और इसमें छः नंबर है सिंगर सार्जेंट फर्स्ट रन है, तो पुणे में भी इसके ट्रैक ट्रैक दिया था इस घोड़े ने, तो यहाँ पे इस घोड़े पे ज़रूर नज़र रखना है छः नंबर पे। और आखिरी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, दसवीं रेस क्लास फाइव की है यार, हज़ार मीटर की। इसमें जो आ, मेरा पिक रहेगा चार नंबर नेल्सन रिवर, घोड़ा अच्छा है यार, लेडी कैडेट के साथ में भागा हुआ है, विंसेंट गॉक के साथ में भागा हुआ है, थर्ड लगा हुआ है, काफ़ी क्लोज है चौदह सौ बारह सौ में। और यहाँ पे इस बार ये हज़ार जाना है, एक तो डिस्टेंस शॉर्ट है और दूसरी बात है गेट बहुत वाइड है यार, चौदह नंबर का गेट है, तो देखते हैं कैसा रन देता है। और उसके बाद दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा यार इस रेस में, बारह number Duffy P Trevor, gate ठीक है पाँच नंबर का है और लास्ट टाइम फ्रंट ही भागा था, तो उम्मीद करते हैं इस बारी ये घोड़ा जीते यार डफी। ठीक है दोस्तों, कार्ड बहुत लंबा है यार, मैं तो यही कहूँगा संडे है, एंजॉय करें अपना और रेसों को देखें और जो समझ आए, जो आपको लगे कि हाँ यार ये बनता है, उसी को कंसिडर करें। ठीक है दोस्तों, ऑल द बेस्ट यार, बेस्ट ऑफ लक, और मिलते हैं इसके बाद मंडे की रेसों में, हैदराबाद है शायद। ठीक है भाइयों, टेक केयर, बाय यार, गुड नाइट भाई, बाय।